हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, फागुन का महीना और तन हो गया फिर पलाश सा, मन महुए का फूल, फिर फगुआ की धूम, फिर रंगों की धूल, ढोल मजीरे बजेंगे चहुं और उड़ेगा अबीर गुलाल, रंग करेंगे दम भर उधम, बहकेगी सबकी चाल, देखो नटखट फागुन कर रहा अंतर मन को तंग। चलो मन भर होली खेले, मन में रहे न मलाल, फागुन फगवा लेकर आया प्रेम और सौहार्द का त्यौहार। आप सभी को होली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। सबसे प्रमुख और प्रसिद्ध त्योहारों में से एक दो दिन तक मनाई जाती है होली का त्यौहार और वसंत ऋतु में हर्ष और उल्लास के साथ मनाए जाने के कारण ही इसे वसंत उत्सव और काम महोत्सव कहा गया है। हमारे धर्म में जितने भी बड़े त्यौहार हैं सभी को सिद्धि पूर्ति और मनोकामना पूर्ति के लिए पर्याय माना गया है। चाहे दिवाली की रात हो, जन्माष्टमी हो, महाशिवरात्रि या फिर होली, सभी को सिद्धि रात्रि माना गया है और इन रातों में योग योगिनियाँ जागृत रहती है। इसलिए साधना करें, पूजा पाठ करें, कोई भी उपाय करें, शीघ्र ही इसका फल प्राप्त होता है। इस दौरान सभी शुभ कार्य बंद रहते हैं। पिछले मैंने बता दिया था होलाष्टक लग चुका है आठ दिन पहले से ही, जब अष्टमी को चंद्रमा, नवमी को सूर्य, दशमी को शनि, एकादशी को शुक्र, द्वादशी को गुरु, त्रयोदशी को बुध, चतुर्दशी को मंगल और पूर्णिमा को राहु उग्र स्वभाव में रहते हैं। और इसी कारण मनुष्य के निर्णय लेने की क्षमता कमजोर हो जाती है, गलत निर्णय ले लेते हैं कई बार, जिस कारण हानि की आशंका बढ़ जाती है। इसलिए इस दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इस बार होलाष्टक 10 मार्च से लगा था और 18 मार्च तक रहने वाला है और होलिका दहन की रात्रि आ रही है। इस महान रात्रि में जब हम अपने जीवन की सारी नेगेटिविटी अग्नि में आहुति के साथ खत्म कर देते हैं। आप सभी को मैंने लास्ट वीडियोस में बताए हैं क्या-क्या डालना है आहुति में। घर घर यज्ञ होगा और इस महान अग्नि में हमारे घर की हो या हमारे मन की हो, तन की हो, हमारे सूक्ष्म शरीर की हो, सभी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाएं जलकर खाक हो जाएगी। और इस महायज्ञ में ताप के साथ ही हमारे जीवन की नकारात्मक ऊर्जा को हमें नष्ट करना है। होलिका दहन कब होगा ये बता देती हूँ आपको। 17 मार्च को चतुर्दशी तिथि दोपहर को एक बजकर सैंतीस मिनट पर लग रही है और पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ 17 मार्च को दोपहर को एक बजकर अड़तीस मिनट से हो रहा है और पूर्णिमा तिथि रहेगी आपकी 18 मार्च को दोपहर को बारह बजकर फोर्टी सिक्स मिनट पर। इसलिए होलिका दहन 17 मार्च शुक्रवार की रात को भद्रा रहित शुभ मुहूर्त में करना चाहिए। भद्रा क्या होती है? पंचांग में हम सातवें करण का नाम विष्टि मानते हैं और यही भद्रा के नाम से जानी जाती है। और वैसे देखा जाए तो शनि देव की बहन और सूर्य पुत्री मानी जाती है, जो कि बहुत ही तामसी देवी है और क्रोधी है।
और 17 मार्च को दोपहर को डेढ़ बजे से ही भद्रा लग जाएगी, जो कि रात को एक बजकर तेरह मिनट तक रहती है। इसलिए भद्रा काल में होलिका निषेध मानी गई है। वैसे तो होलिका दहन का बेस्ट मुहूर्त होता है प्रदोष काल में, लेकिन इस बार नहीं मिल रहा है तो रात में एक बजकर तेरह मिनट के बाद ही भद्रा काल, आप भद्रा काल के पूर्ण होने के बाद ही होलिका दहन आपको करना चाहिए। 17 मार्च को कन्या राशि का चंद्रमा और पृथ्वी लोक की भद्रा है, जो कि बहुत ही अशुभ है, लेकिन अगर पॉसिबल ना हो और कहा जाता है शास्त्रों में कि भद्रा यदि निशित काल यानी अर्धरात्रि के बाद हो तो भद्रा का मुख त्याग करके दहन कर लिया जा सकता है। ऐसी स्थिति में दो विकल्प बच रहे हैं। पहला, आप भद्रा समाप्त होने पर रात को एक बजकर तेरह मिनट के बाद दहन करें, और या फिर दूसरा आप पुच्छ काल में कर सकते हैं। भद्रा पुच्छ में यानी 17 मार्च को रात को पुच्छ काल है नौ बजकर बीस मिनट से रात को दस बजकर इकतीस मिनट तक, करीब एक घंटा दस मिनट है। और नहीं तो फिर बेस्ट तो यही है कि रात को एक बजकर तेरह मिनट के बाद आप होलिका दहन करें, ये बेस्ट उचित रहने वाला है। जब भी घर के आसपास जहाँ भी हो रही हो होलिका दहन, घर के सभी सदस्यों को इस दौरान इसमें अवश्य शामिल होना चाहिए। दिन में ही रसोई बना लेना है आपको, जो भी आपके घर में बनता है, पूरियाँ, कचौड़ियाँ, पुए, दही बड़े, दाल की बर्फ़ी, गुजिया, दही बड़े, पापड़, सांगरी, बाकी जो भी आपके घर में अपने धर्म के हिसाब से, अपने नियम के हिसाब से जो आपके घर में बनता है वो आप बनाएं। और सूर्यास्त के पहले तक ये ध्यान रखना चाहिए पूरी रसोई हो जानी चाहिए। और रसोई में से आप ऐसे सीधा जूठ ना डालें। बड़ी रसोई जब होती है घर में, हमेशा भगवान को भोग लगाना चाहिए और एक थाली भोजन अपने पितृ के निमित्त, चाहे आप एक मिठाई ही निकालें, पर आपको ज़रूर निकालनी चाहिए। भगवान को भोग लगा लें और पितृ की थाली निकालें, वो उसमें थोड़ा-थोड़ा सब कुछ डालें और फिर वो चाहे तो आप किसी सुपात्र ब्राह्मण को दे सकते हैं, किसी गरीब को दे सकते हैं, गौ माता को खिला सकते हैं। इस तरह से आपको भोजन में, इसके बाद ही भोजन में जूठ घालनी चाहिए। पापड़, सांगरी, जो भी तले हुए पापड़ इस दिन ट्राई करना चाहिए, तवा ना चढ़ाएं। बाकी आपके घर का सिस्टम देख लीजिए, जो हेल्थ के लिए ओके है वो काम करें। बाकी इसके बाद जो भी घर की स्त्रियां हैं वो ठंडी होली जिनके घर में पूजते हैं वो ठंडी होली पूजने जाती हैं। जहाँ डंडा रोपा गया है वहाँ होली मंगलने के पहले शुभ मुहूर्त में शाम के समय ठंडी होली पूजने के लिए जाएं। अपने साथ होली की पूजा का प्लेट ले लें। स्त्रियां चाहें तो जो भी अपना जो पारंपरिक ड्रेस है वो पहने, चुनरी ले लें और छोटे बच्चे हों तो साथ में उन्हें अपने साथ ज़रूर लेकर के जाएं। प्लेट में थोड़े कुमकुम रख लीजिए, चावल रख लीजिए, कलावा रख लीजिए, नारियल, एक नारियल ज़रूर रखना चाहिए और जटा वाली नारियल साबुत रखें, जो कि रात में अभी दिखा के लाएंगे, फिर रात में जब होली जलेगी उस समय उसमें डालना होता है सभी के सिर के ऊपर से वार के। अबीर गुलाल थोड़ी थोड़ी रख लें प्लेट में, लौंग, कपूर और पुष्प फूल अगर अवेलेबल हो तो वो रखें। साथ हल्दी की गांठ, काचा कुकड़िया, काचा कुकड़िया यानी कच्चा सूत चार पांच ले लें, क्योंकि होली के अगले दिन मैंने पिछले वीडियो में बताया है, जो भी स्त्रियां डोरा लेना चाहती है, सापदा का धागा लेना चाहती है, उन्हें ये ज़रूर रखना चाहिए और सात फेरी लगेगी, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा ले लीजिए कच्चा सूत या कच्चा सूत या काचा कुकड़िया जिसे कहते हैं। जौ की बाली हुई, चने की झाड़ी हुई, जो भी मिले आपको वो ले सकते हैं। एक जल का लोटा लेना है, कलावा लेना है, भोग आप जो भी आपने बनाया है भोग, घर में दाल की बर्फ़ी आदि या पुए गुजिया जो भी, थोड़ा सा भोग आप रख लीजिए। कुछ ना हो तो बताशे रख लीजिए। एक ठंडा दिया आटे से बना सकते हैं आप इस दीपक को, या फिर मा, माटी का दिया ले लीजिए, जो कि वहीं छोड़ कर आना होगा ठंडी होली में। धूप अगरबत्ती ले लीजिए, माचिस ले लीजिए जलाने के लिए। गोबर के बड़कुल्ले जो आपने बनाए हैं, अगर आपके यहाँ नहीं बनता है तो एक दो गोबर के कंडे आप रख लीजिए। और अगर होलिका माता की चुनरी चढ़ाने की इच्छा हो तो वो ले सकते हैं। और फिर आगे मैं जो भी उपाय बताऊंगी उसके अनुसार ही आपने जो मन में किया है कि मैं ये उपाय करूँगा, चाहे गोमती चक्र आदि का, तो वो आपको साथ में चीज़ें रख लेनी है। ठंडी होली के पास जा कर के जहाँ डंडा रोपा गया है वहाँ सभी स्त्रियाँ पहले डांडा की पूजा करें। डांडा यानी प्रहलाद, क्योंकि जब होलिका दहन होती है तो उसमें से वो डंडे को निकाल लिया जाता है, जो कि प्रहलाद का स्वरूप माना जाता है। और होलिका माता होती है उसको तिलक, दोनों को तिलक करें, पंचोपचार पूजन करें, धूप जो भी आपकी इच्छा हो, और फिर भोग थोड़ा सा ज़रूर उनको लगाएं। एक ठंडी होली वाला जो बड़कुल्ले की माला है, गोबर के जो कंडे हैं वो आपको चढ़ा देने चाहिए। और फिर सूत से आपको सात परिक्रमा सूत लपेटते हुए करनी चाहिए। अगर पाँच छः स्त्रियां आप लोग एक साथ हैं तो सब एक ही साथ मिल करके उस सूत को पकड़ ले और धागे से लपेटते चले जाएं। इसके बाद थोड़ा सा, इसके बाद दीपक जो आप लेकर के आए हैं वो वहाँ जला दें और फिर आप थोड़ा सा ठंडा जल डालें। बच्चों को धोखा, बच्चों को टीका आदि लगाएं, चावल करें, खुद के भी फॉरहेड पे टीका चावल करें और सभी लोग धोख मार करके वहाँ से आ जाएं। अगर आपके यहाँ गीत गाते हैं, आपको होली के गीत आते हैं, तो आपको इस दौरान होली के गीत गाने चाहिए। और जो कथा सुनाती हूँ अक्सर हिरण्यकश्यप की, वो कथा आपको सुननी चाहिए। फिर घर आकर के आप लोग सब चाहें तो भोजन आदि कर सकते हैं। इसके बाद जो भी स्त्रियों ने व्रत किया हुआ था, इसके बाद ठंडी होली की पूजा करने के बाद आप व्रत को खोल सकते हैं। और फिर वापस से रात में सभी लोग घर में ही पूजन करके थोड़ा एक दूसरे को तिलक करके इसके बाद आपको होली की पूजा करने के लिए जानी चाहिए। वहीं उसी स्थान पर ट्राई करें जाएं जहां पर स्त्रियों ने ठंडी होली की पूजा की, वहीं पर अपने आ, सभी लोगों को जाना चाहिए होलिका दहन के समय। पुरुष अपना ईख पकड़ लें और एक एक बड़कुल्ले की माला, जिनके यहाँ गोबर के बड़कुल्ले बने हैं, कंडे बने, वो लेकर के जाएं। और जो लोग भी माला बनाएं बड़कुल्ले की, वो ध्यान रखें शीतला माई की, पितृ की, छत की और हनुमान जी की माला घर में रहेगी, बाकी सारी माला आपको लेकर के जाना है। और जब होली जल जाए तो सबसे पहले डंडा निकाल लिया जाता है। इसके बाद जितने पुरुष ईख का डंडा लेकर के गए हैं या किसी डंडे में बांट के चने, जौ जौ आदि की झाड़ियाँ लेकर के गए हैं, वो सभी उसमें भून लेंगे। जो अग्नि है होलिका की अग्नि, उसमें भून लें और परिक्रमा लगाएं।
चार या सात फेरी सभी लोग ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इसका जप करते हुए चार या सात फेरी लगानी चाहिए। और फिर लास्ट में थोड़ा सा जो जल है लोटा लेके गए हैं उसमें से थोड़ा जल वहाँ डालें और फिर घर वापस आनी चाहिए। स्त्रियों को तब तक होली के गीत आदि गाने चाहिए, कथा सुननी चाहिए। और थाली में जो आपने हल्दी की गांठ रखी है, काचा कुकड़िया रखा है, जौ की बाली रखी थी, उनको होली की झल दिखानी चाहिए। होली की झल दिखाना मतलब होली की अग्नि ज़रूर दिखानी चाहिए। और जब पुरुष फिर इस प्रकार से पूजन करके घर लौटे तो थोड़ी सी अग्नि, हो सके तो एक बाल्टी लेकर के जाएं, उसमें थोड़ी सी अग्नि होलिका की लेकर के आइए साथ में, इसमें पापड़ आदि सेके जाते हैं। कहा जाता है ये जो अग्नि के सेके हुए पापड़ या कुछ भी आप भून सकते हैं, भुट्टा आदि, वो जो खाते हैं प्रसाद के तौर पे, इससे आपके अंदर की सारी नेगेटिव ऊर्जा ख़त्म हो जाती है। घर लौटने के बाद सभी जो छोटे लोग हैं वो बड़ों का चरण स्पर्श करें, साथ में मिलकर भोजन आदि करें। और अगर होली मंगलने का समय देर रात है तो सभी लोग पहले ही भोजन कर लेंगे, जो भी है भगवान को भोग लगा करके। और होलिका जलने के विषय में कहा जाता है कि प्राचीन काल में हिरण्यकश्यप नामक राक्षस ने अपने तप से ब्रह्मा जी को प्रसन्न करके वरदान प्राप्त कर लिया था कि उसे संसार का कोई भी प्राणी हो, देवी देवता हो, जीव जंतु हो, नहीं मार सकता। और वो इतना अपने घमंड में चूर हो गया था कि वो खुद को ही भगवान समझने लगा। लेकिन उसके घर में एक पुत्र पैदा हुआ जो भगवान विष्णु का भक्त निकला। जब हिरण्यकश्यप को इस बात का पता चला तो उसने प्रहलाद को चेतावनी दी कि उसके अलावा किसी और की पूजा ना करे, लेकिन प्रहलाद नहीं माने, वो तो भक्त थे। और हिरण्यकश्यप क्रोध में आकर के उसे अलग-अलग तरीके से आठ दिनों तक प्रताड़ना दे करके उसे मारने की अलग-अलग चेष्टाएं की। जब वो हार गया तो उसने अपनी बहन होलिका को आदेश दिया कि वह प्रहलाद को अग्नि में लेकर बैठ जाए। और होलिका को वरदान प्राप्त था कि उसके पास एक ऐसी चादर थी जिसको लेकर के अगर वह अग्नि में बैठती है तो वह जलकर खाक नहीं होगी। लेकिन नियति देखिए, प्रभु की कृपा, वो चादर उड़कर प्रहलाद पर आ गई। होलिका तो अग्नि में जलकर खाक हो गई और प्रहलाद बच गया। इस प्रकार से हर हर साल इसी इसी के निमित्त होलिका दहन किया जाता है, होलिका को जलाया जाता है, प्रहलाद को डांडे के रूप में बाहर निकाला जाता है और अगले दिन रंगों से खेलकर होली मनाई जाती है। तो दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत दिन है, खुशियों के रंग में रंगने का त्यौहार है। साथ ही साथ मैंने लास्ट वीडियोस में बताए हैं, एक बार घुमा देती हूँ आपको, फटाफट बता देती हूँ क्या-क्या चीज़ें आप इन होलिका की अग्नि में डाल सकते हैं। सबसे पहला तो मैंने बताया था आपको कि सभी परिवार के सदस्यों को मिलकर हल्दी का उपटन करना चाहिए, सरसों तेल से मिलाकर हल्दी का उपटन बनाइए और पूरे सभी लोग अपने अपने शरीर पर इसको मलें और सूखने के बाद जो शरीर से मैल निकलेगा रगड़ कर उसे निकालें और एक कागज़ में शरीर से छुड़ाकर उसको जमा कर लीजिए। और फिर जब आप जाएंगे होलिका दहन में तो आपको इसमें, इसको होलिका दहन में डाल देना है। इसमें क्या-क्या चीज़ होना चाहिए? इसमें हल्दी, दही, शहद और आटा, सरसों तेल, बेसन, ये सभी चीज़ें लेकर के बनाएं। तो इसमें कहा जाता है गुरु, शनि, शुक्र, चंद्र सभी संबंधित वस्तुएं एक साथ आ जाती है, जो कि आपके ग्रह दोषों से आपको निजात दिलाती है। दूसरा उपाय, जो लोग भी आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं उनको मैंने पहले भी बताया था कि जहाँ पर होलिका दहन होने वाली है वहाँ गड्ढा खोद करके चांदी, पीतल और लोहे का एक एक छोटा टुकड़ा दबा दीजिए और जब होलिका दहन हो जाएगी नेक्स्ट डे तो वहाँ से उन टुकड़ों को निकाल कर फिर अपनी मध्यमा उंगली के लिए छल्ला बहन बनवा करके पहन लीजिए। छल्ला यानी अंगूठी, कट वाली जो अंगूठी होती है प्लेन गोल, वो आपको बनवा के पहनना है। पुरुष है वो दाहिने हाथ में पहनेंगे, जो स्त्रियां हैं बाएं हाथ में पहनेंगे। जिन लोगों के व्यापार पे नज़र लग गई है, कोई किसी प्रकार की बाधा आ गई है, नहीं चल रहा है बिल्कुल व्यापार, या नज़र लग गई है चलते चलते, कोई दुकान हो, ऑफिस हो, काम हो, तो एक सफ़ेद कपड़ा आपको लेना है, उसमें थोड़ी सी सरसों, थोड़ी सी गेहूं, थोड़ी साबुत काली मिर्च और सात नींबू, ये सभी चीज़ें ले लीजिए और सफ़ेद कपड़े पर गेहूं और सरसों की सात सात ढेरी बना लीजिए। इन पर एक एक काली मिर्च रख लीजिए, एक नींबू के दो टुकड़े करके प्रत्येक ढेरी पर एक एक नींबू का टुकड़ा रख लीजिए। इसके बाद ओम कपालिनी स्वाहा इस मंत्र की आप 108 बार इसको जप कर लें और जब जप समाप्त हो जाए तो सारी सामग्री की पोटली बनाकर लाल मोली से गांठ बांध लीजिए और दुकान के एक सिरे से आरंभ करके, आप चाहे तो घर पर भी, आप घर से वर्किंग है तो वहाँ भी ये उपाय कर सकते हैं, घुमा करके चारों तरफ आप इसे होलिका दहन में जब जाएंगे तो ये लेकर के जाइए इस पोटली को और भगवान से अपनी परेशानियां और दरिद्रता से मुक्ति की प्रार्थना करें। आप देखेंगे हर प्रकार की व्यापार बाधा ज़रूर दूर हो जाएगी। और या फिर आप कुछ ना कर सके ये सब, तो जो नारियल आप लेके जा रहे हैं पूजा की थाली में, सिर्फ उसी से आप इस उपाय को कर सकते हैं। सात बार जिस भी पर्सन के ऊपर नज़र लगी है या किसी प्रकार की बाधा आ रही है, कोई भी कष्ट ज़्यादा आ रहा है, रोगी है, तो ये नारियल का उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। नारियल को सात बार उस पर्सन से घुमाकर, या घर पे लगता है नज़र बाधा है दुकान पे, तो सात बार नारियल छुआ करके पूरे घर में घुमा करके आपको होलिका में डालने चाहिए। दोस्तों, एक आ, मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था गोमती चक्र का उपाय, वो एक बार और रिपीट कर देती हूँ। धनदायक प्रयोग है। जिनके पास भी गोमती चक्र है अभिमंत्रित, वो गोमती चक्र को रख करके पांच माला का जप करेंगे। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमल वासिन्यै नमः, या फिर धन की लालसा हो तो ओम नमो धनदाय स्वाहा, इस मंत्र का पांच माला का आपको जप करना है।
और जप करके आपको फिर जो नौ गोमती चक्र हैं वो उठाकर एक लाल कपड़े में बांध करके तिजोरी में रख देना है। एक गोमती चक्र आपको घर के ईशान कोण में दबाना है कच्ची मिट्टी में, किसी भी गमले में आप दबा सकते हैं। और जो लास्ट गोमती चक्र है, ग्यारहवां गोमती चक्र, वो आपको क्या करना है, अपने परिवार के सभी सदस्यों के ऊपर से वार कर घर में घुमा करके, जो भी आपकी दुकान आदि है वहाँ घुमा करके जब आप होलिका दहन के लिए जाएंगे तो उसमें डाल देंगे ओम ह्रीम नमः। क्या बोलेंगे? ओम ह्रीम नमः। ये बोलते हुए आप जलती होली की परिक्रमा करते हुए आपको ये उसमें डाल देना चाहिए। अगर कष्ट बहुत ज़्यादा है तो आप चाहे तो ग्यारह के ग्यारह गोमती चक्र हर फेरी के साथ होली होली की अग्नि में डाल सकते हैं। इससे भी आपके घर में व्याप्त हर तरह की दुख देने वाली ऊर्जाएं जलकर भस्म हो जाती है। बाय चांस जिनके यहाँ होलिका दहन नहीं आता है वो ये सब उपाय कैसे करेंगे, तो थोड़े से गोबर के कंडे ले लीजिए। अगर वो भी उपलब्ध ना हो तो जो भी आम की लकड़ी आदि हो, जो भी आपके आसपास अग्नि का जो भी सोर्स हो, उसमें आप ये जो शत्रु बाधा के लिए जो चीज़ें हैं या फिर जो भी आपको उपाय मैंने बताए हैं ये आप उसमें अग्नि में अर्पित कर सकते हैं। धन वृद्धि के लिए होलिका में ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः इस मंत्र को 108 बार पढ़ते पढ़ते शक्कर की आहुति देते देते भी आप परिक्रमा करते हैं होलिका की अग्नि की, तो भी ये बहुत कारगर उपाय होता है। और अगर कुछ ना मिले तो 108 बाती रुई की ले लीजिए, उसको पहले ही घी में भिगो लीजिए और फिर हर एक परिक्रमा करते जाइए, 108 परिक्रमा करते जाइए और हर परिक्रमा पर एक रुई की बाती भिगोई हुई घी में वो आप अर्पित करते जाइए। इससे भी कहा जाता है आपके जीवन के बहुत सारी नकारात्मक ऊर्जाएं जलकर खाक होती है, दाम्पत्य जीवन हो, घर में हो, कलह कलेश हो तो वो दूर होते हैं और जीवन में मिठास आती है। थोड़ी सी आपको ध्यान रखना चाहिए, होली का एक कंडा लेकर उसमें रोली, अक्षत, अबीर, गुलाल, नारियल और दो कच्ची रोटियां लेकर के आप चाहें तो घर में कंडे जला करके भी आहुति दे सकते हैं। दोस्तों ध्यान रखें, सब कुछ करने के बाद में जब आप घर लौट करके आएंगे तो होलिका दहन के बाद में आपको अपने घर की उत्तर दिशा में एक शुद्ध घी का दीपक ज़रूर जलाना चाहिए। ऐसा करने से घर में सभी नकारात्मक ऊर्जाएं नष्ट होकर के घर में पॉजिटिविटी का वास होता है। और अगले दिन रंगों की होली ज़रूर खेलें। पहले ठाकुर जी के साथ केसरिया होली खेलें, थोड़े से जल में केसर भी गो लीजिए, अबीर गुलाल ले आइए। जो भी आपके घर में देवी देवता का स्थापना है, इष्ट है, आपकी जो भी घर में सेवा है ठाकुर जी आदि की, तो पहले भगवान से पिचकारी से भगवान को रंगे, उनको अर्पित करें अबीर गुलाल। इसके बाद अपने घर में सभी मेंबर्स के साथ मिलकर होली ज़रूर खेलें, एक दूसरे को रंग लगाएं, मन की सभी कुटिल भावनाएं, मन के सभी दुख दर्द मिटा करके इस दिन आपको रंगों से सरोबार होकर के अपने जीवन में खुशियों के रंग भरने हैं। तो दोस्तों, बुराई को जलाकर खुशियों के रंग में रंगने का त्यौहार है, चलिए मिलकर मनाते हैं। पूरे बृजनारी परिवार को एक बार फिर से होली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं।
ये होली आपके जीवन में खुशियों के रंग लेकर के आए, बाहर लेकर के आए, मन को तन को दोनों को रंगों से सरोबार करे, यही मेरी सच्चे दिल से कामना है। आज के लिए इतना ही। ठीक है फ्रेंड्स, लव you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की। Wish you all a very very happy Holi.